नमस्कार सातियों स्वागता आप सभी का आपके अपनी यूटूब चैनल पील से आड़े चमेजिकेसिन के अंदर सातियों आज किस वीडियमा आपके लिक्याओं राजथान लोकसिवा आयोग अजमिर के द्वारा पसुचे के सहा अधिकारी और लाइब्रेरें ग्रेड सेके के अत्रिक्स साथ विविन प्रक्षयाओं की प्रक्षयातिति जारी कर दिए उससे समंदित एक ओफिशल नोटिस जारी किया गया तो ओफिशल नोटिस पर चलने से पहले मां आपको बताना चाहता हूं कि जो भी दोस्ट चैनल पर नहीं है पहली बार विजिट कर रहे हैं वो प्ली चैनल को सब्सक्राब करके बेल आगटों को दबाले जिससे कि आपको आर पेस्ती से समंदित पलपल की अपडेट मिलते रहे साथ में वीडियो को लाइक ओर सेर करना ना भूले तो साथिव आप देख पारे हो कि राजथान लोकसिवा आयोग अजमेर के द्वारा पसुचिक्षा अधिकारी और लाइबरेर ग्रेड सेकेंड उसके अत्रिक साथ विविन प्रक्षाओं की प्रक्षा तित्य गोशित कर दी गई है कौन से डेट को कौन से पद की एकजाम होगी वो सारी बाते आपको वीडियो के अंदर क्लेर कर जाएगी तो आप वीडियो के अंतक जरूर बने रहे जैसा कि सात्यों आथ देख पारे हो कि राज्थान लोकसिवा आयोग के द्वारा अगस्त और सित्तमर में पसुचे के साथ अधिकारी साथ नो विविन प्रक्षाओं का आयोजिन करने जा रहा है और भरती प्रक्षाओं का कलेंडर मंगलवार को जारी कर दिया गया तो इस चीव आसिस गुपता ने बता कि अगस्त में संसकर्थ सिक्षा के विवाग में स्कूल लेक्षर के जो पद्दों के लिए चार से साथ अगस्त तक भरती प्रक्षाओं का आयोजिन होगा और इसके अत्रिक्त जो मेडिकल हेल्थ डिपार्टमेंट में उसके में असिस्टन् ग्यारा अगस्त को आयोजित की जाएगी और असिस्टन्ट प्रोफेसर सुपर इस्प्रेसिस्ट है उनकी तेरा से चौदा अगस्त को भरती प्रक्षाओं आयोजित होगी और इसके बाद मुल्यांकन अधिकारी के पदों के लिए 23 अगस्त को प्रक्षाओं आयोजित होग ये जो 13 से 17 सितंबर है उनकी एक्जाम आईजित की जाएगी और वर्न विवाग में और ACF and Forest Ranger First Grade Officer के पद्ध है उनकी एक्जाम 20 से 27 सितंबर तक आईजित की जाएगी तो साथ हो आपकी विविन प्रक्षाओं की जो प्रक्षातिति है वो इस परकार बताए गई है तो आप देख पारे हो यह ओफिशल नोटिस आप ओफिशल वेबसाइट के ओपर से भी डाउनलोड कर सकते हो तो दोस्तों यही जानकारे आप तो पोचाने के लिए मैंने वीड पसंद आयोगा वीडियो पसंद आयोगा तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आगेंट को दबा लीजिए तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में पलपल की अपडेट के साथ तब तक के लिए बाई